जोहार, जय Mulnivasi, मैं संकेत और आप देख रहे हैं MNTv। हम आपको पिछले कुछ दिनों से कोरोना की जो दूसरी लहर भारत में चल रही है, बहुत तेज़ी से फैल रही है, इस महामारी के बारे में बता रहे हैं। इसके अलावा हम ये भी आपको बता रहे हैं कि इससे अब तक कितना नुकसान हुआ है और इस नुकसान के लिए कौन लोग जिम्मेदार हैं। इस महामारी को पिछले साल से अगर हम देखें तो मोदी सरकार का दो प्रकार का रवैया हमें दिखाई देता है। सबसे पहला रवैया आक्रामकता का है और दूसरा रवैया निष्क्रियता का है, पूरी तरह से उदासीनता का है। आक्रामकता का जो रवैया है वो पिछले साल हमने देखा और निष्क्रियता का जो आ, उनका रवैया है या व्यवहार है वो हमें इस साल देखने को मिल रहा है। इन दोनों रवैये के अपने अपने कारण हैं। आज के इस वीडियो में हम उन्हीं कारणों के बारे में बात करने वाले हैं। हम शुरुआत करेंगे पिछले साल यानी मार्च 2020 से, जब मोदी सरकार ने इस महामारी को रोकने के लिए आक्रामकता दिखाई थी, लेकिन वो आक्रामकता भी ऐन समय पर यानी जिसकी सबसे ज्यादा जरूरत थी उस वक्त ये आक्रामकता मोदी सरकार की तरफ से दिखाई नहीं दी गई। जनवरी 2020 के अंत में ये इस महामारी ने भारत में दस्तक दी, लेकिन उसके बाद भी जनवरी 2020 से मार्च के आखिरी हफ्ते तक मोदी सरकार पूरी तरह से निष्क्रिय रही। उस वक्त इस आक्रामकता की जरूरत थी, उस वक्त कठोर तरीके से कदम उठाने की जरूरत थी, लेकिन मोदी सरकार ने ऐसा नहीं किया। मार्च के आखिरी हफ्ते में मोदी सरकार ने इस पर निर्णय लेना या जनता कर्फ्यू की बात हो या लॉकडाउन की बात हो या लोगों को सतर्क करने की बात हो, ये काम उन्होंने किए। उस वक्त जब इस आक्रामकता की सबसे ज्यादा जरूरत थी, यानी जनवरी फरवरी के महीने में, फरवरी से लेकर मार्च के दूसरे तीसरे हफ्ते तक ये अगर आक्रामकता मोदी सरकार दिखाती तो शायद कोरोना की जो पहली लहर भारत में चली या भारत में फैली, जिससे काफी नुकसान हुआ, पिछले साल भी आर्थिक नुकसान ज्यादा हुआ, भारत की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से डूब गई, वो शायद नहीं होता। मजदूरों का जो पलायन हुआ वो शायद नहीं होता। तो और बिना प्लानिंग का जो लॉकडाउन मोदी सरकार ने किया वो भी नहीं होता अगर फरवरी और मार्च के महीने में मोदी सरकार ने इस महामारी को रोकने के लिए कठोर कदम उठाए होते तो। अब हमें यह देखना है कि मार्च 2020 के महीने में मोदी सरकार ने इस महामारी को रोकने के लिए जो आक्रामकता दिखाई उसके पीछे कारण क्या है। सबसे पहला कारण जो हमें नजर आता है वो ये है कि भारत में सीएए विरोधी आंदोलन चल रहा था। सीएए, एनआरसी, एनपीआर विरोध में सारे देश भर में आंदोलन चल रहा था। दिल्ली के शाहीन बाग में कई महीनों से यानी दिसंबर 2019 से अगर हम देखें तो महिलाएं वहां पर बैठी थी, आंदोलन कर रही थी और ये माहौल पूरे देश में बन रहा था।
इसके विरोध में यानी सीएए, एनआरसी, एनपीआर के विरोध में बहुजन क्रांति मोर्चा की तरफ से 29 जनवरी को भारत बंद भी किया था और इस भारत बंद के बाद बहुजन क्रांति मोर्चा ने 26 मार्च को और एक कॉल दी थी कि 26 मार्च को फिर एक बार वो भारत बंद करने वाले हैं। ये कॉल उन्होंने पहले ही दी थी, यानी फरवरी के महीने में ही ये कॉल उनकी तरफ से आई थी। तो बहुजन क्रांति मोर्चा को जिस, जिस तरह से समर्थन मिल रहा था या सीएए, एनआरसी, एनपीआर के बारे में लोगों में जिस प्रकार की जागरूकता बढ़ रही थी, लोग मोदी सरकार के विरोध में जा रहे थे। भारत में सीएए के विरोध में जो आंदोलन चल रहा था उस आंदोलन को भी बदनाम करने की बहुत कोशिश मोदी सरकार के द्वारा की गई। उस आंदोलन को तोड़ दिया जाए ये भी कोशिश हुई। हर स्तर पर मोदी सरकार ने यह प्रयास किया, लेकिन किसी भी परिस्थिति में वो आंदोलन टूट नहीं रहा था, बिखर नहीं रहा था, बदनाम नहीं हो रहा था, बल्कि और ज्यादा मजबूत होते जा रहा था। तो इस आंदोलन को दबाने के लिए, उस आंदोलन को कुचलने के लिए मोदी सरकार ने मार्च 2020 के महीने में इस महामारी को लेकर आक्रामकता दिखाई। यह है आक्रामकता दिखाने का पहला कारण। दूसरा कारण यह है कि फरवरी के महीने में दिल्ली में बहुत बड़े पैमाने पर दंगे फैले और इन दंगों में यह सामने आया कि बीजेपी के बड़े नेता, बड़े कार्यकर्ता, कार्यकर्ता ही नहीं बल्कि बड़े नेता इसमें सहभागी है, फिर चाहे वो कपिल मिश्रा हो या अनुराग ठाकुर हो, ये लोग इस दंगे फैलाने में शामिल है और इन पर ना दिल्ली पुलिस कार्रवाई कर रही थी, ना सरकार कार्रवाई कर रही थी और ना ही Facebook से उनके हेट स्पीच को हटाया जा रहा था। तो ये बीजेपी के विरोध में जा रहा था माहौल और बीजेपी का जो असली चेहरा है, दंगाई चेहरा है, वो लोगों के सामने आ रहा था दिल्ली दंगों के वजह से। और इसके लिए भी, इस मुद्दे को डाइवर्ट करने के लिए भी मोदी सरकार ने मार्च 2020 के महीने में आक्रामकता दिखाई और लॉकडाउन जो है वो लगाना शुरू कर दिया। ये था दूसरा बड़ा कारण। तीसरा कारण ये है कि बौद्ध नगरी साकेत, जिसे अयोध्या भी कहा जाता है, उस पर अतिक्रमण करना। और यह अतिक्रमण तब करना संभव था जब लोगों का विरोध ना हो। मोदी सरकार ये सोच रही थी कि ये जो संविधान के विरोध में जाकर सुप्रीम कोर्ट ने या सुप्रीम कोर्ट द्वारा उन्होंने जो फैसला सुनाया था और जिसके आधार पर वे अयोध्या में यानी साकेत में राम मंदिर निर्माण करना चाहते थे, राम मंदिर बनाना चाहते थे, वो अगर जनता का विरोध वहां पर हुआ, बहुजन समाज का अगर बड़े पैमाने पर विरोध हुआ, तो ये मंदिर निर्माण का जो कार्य है वो करना संभव नहीं था। और उसके साथ में ही वहां पर जो अवशेष मिले थे या मिल रहे थे जब समतलीकरण का काम वहां पर चल रहा था, उन अवशेषों को नष्ट करना भी जरूरी था। और यह नष्ट तभी किया जा सकता था जब लोगों को घरों में कैद किया जाए, लोगों को जब घरों में बिठा दिया जाए, लोग रास्ते पर ना उतर सके, तब यह करना संभव था। तो बौद्ध नगरी साकेत पर यानी अयोध्या पर अतिक्रमण करना अतिक्रमण करने के लिए लोगों को घर बिठाना जरूरी था और इसके लिए भी मार्च 2020 के महीने में मोदी सरकार ने इस महामारी को लेकर आक्रामकता दिखाई थी। इसका चौथा कारण हमें यह दिखाई देता है कि जिस प्रकार से मोदी सरकार ने लॉकडाउन के दौरान ही कृषि कानून लाए, जबकि किसी प्रकार से किस, किसी किसान संगठन से ये मांग नहीं हो रही थी कि कृषि सुधार के लिए कोई कानून लाया जाए, बल्कि किसान बार-बार ये कह रहे थे, ये मांग उठ रही थी कि एमएसपी को लेकर कानून लाया जाए, लेकिन केंद्र सरकार ने एमएसपी को लेकर कानून नहीं लाया, बल्कि ऐसे तीन कानून लाए जिन कानूनों की वजह से भारत की जो खेती है वो खेती पूंजीपतियों के हाथों में चली जाएगी और किसान इसका रास्ते पर उतरकर विरोध ना कर सके, इसलिए भी ये लॉकडाउन लगाया गया। इसलिए भी मोदी सरकार द्वारा ये आक्रामकता दिखाई गई इस महामारी को रोकने के लिए। ऐसा दिखाया गया कि हम इस महामारी को रोकना चाहते हैं और इसलिए हम ये लॉकडाउन लगा रहे हैं। और इस लॉकडाउन के दरमियान ही मोदी सरकार ने तीन कृषि कानून लाए, जिसके बाद इन कानूनों का अक्टूबर नवंबर के महीने से ही पिछले साल विरोध होना शुरू हो गया और ये विरोध लगातार जारी है। इसमें पांचवा कारण जो हमें दिखाई देता है वो है न्यू एजुकेशन पॉलिसी। इस पॉलिसी को लेकर भी कई सारे सवाल खड़े हुए हैं। कहा जा रहा है कि ये इस पॉलिसी के द्वारा, यानी इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा शिक्षा क्षेत्र का निजीकरण होगा, बहुत बड़े पैमाने पर प्राइवेटाइजेशन होगा, कैपिटलाइजेशन होगा, जो धीरे-धीरे हो रहा है। और ये इस नीति की वजह से, इस नई शिक्षा नीति की वजह से ये पूरी तरह से शिक्षा का निजीकरण हो जाएगा, पूरी तरह से शिक्षा का व्यापारीकरण हो जाएगा। इसके अलावा ये भी हो, ये भी कहा जा रहा है इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में कि इससे ब्राह्मणाइजेशन जो है एजुकेशन का वो बहुत बड़े पैमाने पर होगा। कोई, कोई लोग उसे कम्युनलाइजेशन कह रहे हैं, कोई लोग उसे सेफ्रोनाइजेशन कह रहे हैं, लेकिन सही टर्म में अगर इसको समझा जाए तो यह है ब्राह्मणाइजेशन, यानी ब्राह्मणीकरण। शिक्षा का ब्राह्मणीकरण भी इस शिक्षा, नई शिक्षा नीति के द्वारा किया जा रहा है और ऐसे ऐसी नीतियां उसमें बनाई गई है। तो एक तो शिक्षा का निजीकरण है, दूसरा शिक्षा का ब्राह्मणीकरण है। ये दोनों काम नए न्यू एजुकेशन पॉलिसी के माध्यम से सरकार करना चाहती है और इस लॉकडाउन में ही उन्होंने इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी को लाया ताकि जो शिक्षा क्षेत्र के लोग हैं, छात्र है या युवा वर्ग है, वो इस पॉलिसी का विरोध ना कर सकते, रास्ते पर उतरकर विरोध ना कर सके, इसलिए भी ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है वो लाई गई और ये लॉकडाउन के समय में लाई गई, जिस दौरान मोदी सरकार ने इस महामारी को रोकने के लिए बहुत बड़े पैमाने पर आक्रामकता दिखाई थी। इसके अलावा श्रम कानूनों में बदलाव है, वो भी लॉकडाउन के पीरियड में किया। तो मोदी सरकार ये चाहती थी कि तमाम वो बातें वो कर सके जिसका लोग विरोध ना करे, लोगों को घर में बिठाया जाए, घरों में कैद किया जाए और अपना जो काम है वो वो किया जाए। आरएसएस के द्वारा भी ये कहा गया, मोदी भी बार बार ये कहते रहे, सरसंघ चालक मोहन भागवत भी ये कहते रहे कि आपदा में अवसर हमें ढूंढना है। तो जो आपदा भारत में आई थी, जो महामारी भारत में आई थी, उसका उन्होंने कैपिटलाइजेशन किया, जो उसका उन्होंने भरपूर उपयोग किया और इस उपयोग करते हुए ये जो तमाम जो मैंने पांच छह बातें बताई वो मोदी सरकार ने की है और जिसके लिए ये करने के लिए मोदी सरकार ने पिछले साल इस आपदा को या इस महामारी को अवसर में बदल दिया, इस महामारी के बारे में आक्रामकता दिखाई। अब हम बात करेंगे मोदी सरकार की निष्क्रियता के बारे में। इस साल जो निष्क्रियता या उदासीनता इस पूरे महामारी को रोकने के लिए मोदी सरकार द्वारा दिखाई दे रही है वो क्यों है, उसके पीछे क्या कारण है, उस पर हम हम चर्चा करेंगे। सबसे पहला कारण जो हमें समझ में आ रहा है वो ये है कि कृषि कानूनों के विरोध में पिछले चार पांच महीने से किसानों का जो आंदोलन चल रहा है वो थमने से ये वो मोदी सरकार के बहुत प्रयासों के बाद भी थम नहीं रहा है, रुक नहीं रहा है। मोदी सरकार ने उसको तोड़ने का प्रयास किया, उस आंदोलन को बदनाम करने का प्रयास किया, उस आंदोलन में फूट डालने का प्रयास किया, उस आंदोलन को हिंसक बनाने का प्रयास किया। बावजूद इसके वो आंदोलन अभी भी चल रहा है और अभी भी किसान दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर्स पर डटे हुए हैं। और यह आंदोलन केवल दिल्ली की सीमाओं पर नहीं तो बल्कि अब देश के विभिन्न हिस्सों में चल रहा है। आ, किसान नेता राकेश टिकैत हो, गुरु गुरमान सिंह चढ़ूनी हो, या तमाम जो ऐसे नेता है, किसान नेता जो अलग अलग राज्यों में जाकर बैठकें कर रहे हैं, किसानों को समझा रहे हैं और किसानों को लामबंद करने की, एकजुट करने का एक प्रयास संयुक्त किसान मोर्चा के द्वारा किया जा रहा है। और इस आंदोलन को किसी भी परिस्थिति में मोदी सरकार रोक नहीं पाई, इसलिए रोकने के बजाय अब उन्होंने दूसरा हथियार अपनाया कि इस महामारी को और बढ़ने दिया जाए। इस ये महामारी अगर बढ़ती है तो इस बढ़ती हुई महामारी का कारण देकर जैसे उन्होंने पिछले साल सीए विरोधी आंदोलन को समाप्त कर दिया या बंद कर दिया, उसी प्रकार से मोदी सरकार ये अब सोच रही है कि इस किसान विरोधी या कृषि कानूनों के विरोध में जो आंदोलन चल रहा है इस आंदोलन को भी बंद किया जा सकता है और इसीलिए मोदी सरकार खुद ही इस महामारी को बढ़ा रही है। दूसरा जो महत्वपूर्ण कारण इस महामारी के समय में निष्क्रियता का नजर आता है वो ये है कि ईवीएम के विरोध में जो जनभावना है, ईवीएम के विरोध में, ईवीएम के समर्थन में, सरकार के समर्थन में 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले ही सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो निर्णय दिया गया उसके विरोध में, यानी 2014 के चुनाव के बाद से ही लोगों में ईवीएम के बारे में आशंका आशंका बढ़ रही थी। 2019 के बाद, 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद ये आशंका और बढ़ने लगी, लोगों की जनभावना जो है वो ईवीएम के विरोध में जाने लगी, जिसका बहुत बड़ा काम, जिसके लिए बहुत बड़ा काम वामन मेश्राम जो कि बहुजन क्रांति मोर्चा के राष्ट्रीय संयोजक है उन्होंने किया। उन्होंने ईवीएम भंडाफोड़ देशव्यापी परिवर्तन यात्रा निकाली 26 जून से और वो यात्रा पूरे देश भर में फैल फैल रही थी। यात्रा वो कर रहे थे, ईवीएम के बारे में लोगों को जागृत कर रहे थे, ईवीएम का ईवीएम में किस प्रकार से धांधली होती है, सुप्रीम कोर्ट इसमें किस प्रकार से सहभागी है, केंद्र सरकार, चुनाव आयोग, ये सारे लोग मिलकर मीडिया, विपक्षी दल यानी खासतौर पर कांग्रेस, ये ये इस ईवीएम के घोटाले में किस प्रकार से सहभागी है ये वो बता रहे थे। और इस ईवीएम विरोधी परिवर्तन यात्रा की वजह से लोगों में ईवीएम के विरोध में जनभावना का निर्माण हुआ। इस जनभावना को रोकने के लिए भी ये जो अभी आ, मोदी सरकार की तरफ से महामारी को लेकर जो निष्क्रियता है वो दिखाई दे रही है, क्योंकि मोदी सरकार चाहती है कि यह महामारी बढ़े और बढ़ने के बाद इसका हवाला देकर लोगों को अपने घर में बिठाया जा, जा सकता है या लोगों के जो मौलिक अधिकार है उसका हनन किया जा सकता है, उस पर पाबंदियां लाई जा सकती है। तो ये दूसरा बड़ा कारण हमें दिखाई देता है कि मोदी सरकार इस महामारी को लेकर निष्क्रिय क्यों है। तीसरा कारण यह है कि जिस प्रकार से आ, हमने पहले ही चर्चा कर ली कि संविधान के विरोध में जाकर सुप्रीम कोर्ट ने जो राम मंदिर का फैसला दिया या फिर आ, राफेल का जो फैसला है उसके बारे में भी आ, कई सारी याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग है। अभी भी सुप्रीम कोर्ट में उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई। जस्टिस एस ए बोबडे जब वो पूर्व जब वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, उन उनके कार्यकाल में ये याचिका दायर हुई थी, लेकिन उन्होंने इस महामारी में किसी प्रकार से कोर्ट की कोई सुनवाई नहीं की। केवल 10 प्रतिशत कोर्ट ही सुप्रीम कोर्ट काम कर रहा है और इस महामारी को और बढ़ने दे, बढ़ने अगर दिया जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट नहीं खुलेगा और ये जो केसेस पेंडिंग है उस पर सुनवाई नहीं होगी। तो इसके लिए भी मोदी सरकार इस महामारी के बारे में निष्क्रिय दिखाई दे रही है। तो ये थे कुछ ऐसे कारण जो मोदी सरकार की आक्रामकता पिछले साल और इस साल की निष्क्रियता के थे। अगर हमसे कोई कारण छूट गया हो, अगर आपको लगता है कि यह भी एक कारण है जिसकी वजह से मोदी सरकार ने पिछले साल आक्रामकता दिखाई महामारी को रोकने के लिए और इस साल निष्क्रियता दिखा रहे हैं, तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइए। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। शुक्रिया।